नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel English literature in Hindi पे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक पोएम जिसका नाम है फर्न हिल और ये लिखी गई थी एक पोएट जिनका नाम है dylan thomas, उनके द्वारा लिखी गई थी और ये पब्लिश हुई थी सन 1945 में। तो दोस्तों, इस पोएम में टोटल सिक्स स्टेंजा हैं और हर स्टेंजा में नाइन लाइन्स, मीन्स ये टोटल 54 लाइन्स की पोएम है। और इस पोएम के अंदर जो थीम है वो नेचर की ब्यूटी का है और जो चाइल्डहुड की फ्रीडम होती है उसका थीम है इस पोएम के अंदर। तो जो पोएट हैं वही इस पोएम के स्पीकर हैं और वो अपने जो बीते दिन हैं, जो उनका चाइल्डहुड था, उनकी याद यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं। अपने बीते दिनों का जो उनका जॉय था उसको यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो इसके जो फर्स्ट थ्री स्टेंजा हैं उनमें वो चाइल्डहुड की जो फ्रीडम थी, जो आज़ादी थी और जो उनका एंजॉयमेंट था उसको बताता है। और जो लास्ट के थ्री स्टेंजा हैं उनमें वो थोड़ा दुखी हो जाता है और लेमेंट करता है कि वो टाइम अब जा चुका है। तो बात करते हैं इस पोएम के टाइटल के बारे में। फर्न हिल वो जगह है जहाँ पर पोएट की आंटी रहती थी जिनका नाम था एनी जोन्स। और जो पोएट थे, वैसे उनका जन्म तो स्वेनसी नामक एक जगह पर हुआ था, लेकिन वो अपनी छुट्टियां बिताने के लिए और वैसे भी कई बार वहाँ पर फर्न हिल पर जाते थे। और ये जो फर्न हिल जगह है ये कार्माथेनशायर नाम की जगह पर है। तो जो ये फर्न हिल है, ये जो उनकी आंटी थी उनके फार्म हाउस का नाम था, तो उन्होंने ये पोएम का टाइटल रख दिया। तो स्टार्ट करते हैं स्टेंजा वाइज इस पोएम की समरी। तो जैसे कि जो फर्स्ट लाइन उसमें कहता है कि now as I was young and easy under the apple bough, means first line में वो कह रहा है now as I was young, मतलब कि जब मैं यंग था, मीन्स मैं एक छोटा बच्चा था। तो वो कह रहा है कि अब वो अपनी कहानी बयान करने के लिए स्टार्ट करता है और बताता है कि जब मैं वहाँ पर रहता था, वहाँ पर ढेर सारे एप्पल के पेड़ थे, मीन्स उनके नीचे मैं घूमता फिरता रहता था। उसके बाद वो कहता है कि about the lilting house. Lilting house मतलब लिल्टिंग का ये जो हाउस है यहाँ पर इसका पर्सोनिफिकेशन किया गया। लिल्टिंग मतलब समथिंग चीयरफुल, मतलब वो हाउस को ही जो एक नॉन लिविंग थिंग है उसको पर्सोनिफाई कर रहा है कि वो एक चीयरफुल घर था वहाँ पर जहाँ पर वो रहता था। And happy as the grass was green. तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो ग्रीन वर्ड है और गोल्डन वर्ड है इस पोएम में काफ़ी जगह यूज किया गया, मीन्स हर स्टेंजा में यूज किया गया। तो यहाँ पर ग्रीन मतलब आप उसे लिटरेरी सेंस में ना लें कि ग्रीन मतलब हरा, वो ग्रीन मतलब something which is full of life. तो कहता है कि वो बहुत खुश रहता था, जैसे कि घास होती है वो मतलब ग्रीन सिंबल है यहाँ पर लाइफ का, तो वो बिल्कुल फुल ऑफ लाइफ था। उसके बाद थर्ड लाइन में वो कहता है कि the night above the dingle starry. यहाँ पर थोड़ा उन-, उसने जो सिंटैक्स है वो अल-, अलग सा डाला है कॉन्ट्रास्ट के लिए कि डिंगल होता है एक छोटी सी घाटी होती है जो, तो स्टारी मतलब जैसे कि स्टार, तो वो कहता था कि रात में घाटी थी उसके ऊपर तारे होते थे। और उसके बाद कहता है कि time let me hail and climb. तो यहाँ पर उन्होंने उसने टाइम का भी पर्सोनिफाई कर दिया और टाइम से वो रिक्वेस्ट करता है कि मुझे एंजॉय करने दो लाइफ को। Golden in the heydays of his eyes, heydays मतलब उमंग का समय, वो कह रहा है कि मुझे अपने उमंग का समय मजे से जीने दो। उसके बाद वो कहता है कि and honoured among wagons I was prince of apple towns. तो यहाँ पर वो अपने आप को प्रिंस से कंपेयर करता है, मतलब उसका एग्जाम्पल देके अपने आप को कहना चाह रहा है कि वो वहाँ का एक प्रिंस टाइप होता था। वहाँ पर उसके अंडर पेड़ थे, पत्ते थे, जो गुलबहार के फूल होते थे, जो की जो खेती होती, मतलब उस एरिया का वो एक, एक तरह से प्रिंस था। तो लास्ट लाइन उसमें कहता है down the rivers of the wind fall light. यहाँ पर जो विंड फॉल उसने वर्ड यूज किया है कि जो वहाँ पर एप्पल के पेड़ होते थे तो एप्पल उनसे गिरते रहते थे, तो उन्हीं को यहाँ पर विंड फॉल के रूप में यूज कर रहा है। उसके बाद जो सेकंड स्टेंजा है उसमें वो कहता है कि and as I was green, मतलब वो फुल ऑफ लाइफ था और केयर फ्री था, मतलब वो किसी चीज़ की चिंता नहीं करता था, खेत खलियानों में घूमता फिरता रहता था, बिल्कुल खुश रहता था। वहाँ पर जो यार्ड होते थे उनमें घूमता रहता था और सिंगिंग करता था वहाँ पर उस फार्म में जहाँ पर वो रहता था। उसके बाद उसने यहाँ पर फिर से सन को परसोनिफाई किया है कि वो sun that is young once only के थ्रू ये कहना चाह रहा है कि जो टाइम है वो चला जाता है, तो उसी तरह से हर चीज़ एक ही बार जवान होती है, एक ही बार यंग होती है, तो वो भी अपनी जवानी के दिनों में है और उसका भी कभी ना कभी टाइम चला जाएगा। तो वो टाइम से कहता है कि let me play and be golden in the mercy of his means, मतलब कि मुझे खेलने दो, मुझे लाइफ को एंजॉय करने दो, ये कहता है, टाइम से प्रे करता है वो। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में यहाँ पर एलिट्रेशन का यूज किया गया है, and green and golden I was huntsman and herdsman. जैसा कि ग्रीन मतलब जी और गोल्डन में भी जी एंड हंट्समैन एच एच, तो इस तरह से उन्होंने यहाँ पर एलिट्रेशन का प्रयोग किया है कि, कि मैं हर रूप में वहाँ पर रहता था, मैं एक हंट्समैन भी था, एक हर्डमैन भी था, और जो ये काफ होते हैं और जो फॉक्स होते हैं सब मेरे ही इशारों पर नाचते थे। मैं अपना विश्राम का समय एंजॉय करता था। वहाँ पर जो स्ट्रीम्स होती हैं, पानी की धाराएँ होती है, वहाँ पर जो कंकर पत्थर पड़े रहते हैं वहाँ पर वो कंकर पत्थर पानी में फेंकता था और एंजॉय करता था लाइफ को। उसके बाद जो थर्ड स्टेंजा है उसमें फर्स्ट लाइन है कि all the sun long it was running. तो सन लॉन्ग का मतलब यहाँ पर है कि डे। अब वो किसी एक पर्टिकुलर डे को डिफाइन कर रहा है कि वहाँ पर दिन में क्या होता था, तो वो उसका व्याख्यान करेगा कि ये वहाँ पर दिन थे जो वो बहुत ही प्यारे होते थे। और and the hay, the hay मतलब वो जो घास के बड़े बड़े वो फूस को इकट्ठा कर लेते हैं लोग पशु को चारा डालने के लिए, वो इतने ऊंचे होते थे जितने कि ऊंचे घर हैं। यहाँ पर उसने हाइपरबोले का प्रयोग किया कि किसी चीज़ को ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर दिखाया है, और जो चिमनी थी जो उनसे एयर निकलती थी वो भी स्वीट मेलोडियस एयर होती थी, मीन्स तो हर चीज़ को उसने यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा कर पेश किया है कि वहाँ पर मीठी मीठी हवा बहती थी, वो खेलता रहता था। एनाफोरा का यूज़ किया है क्योंकि तीन लाइन्स में उसने एंड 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 उसका लाइन के स्टार्टिंग में यूज़ किया है। तो वो कहता है कि फायर ग्रीन एज ग्रास, मतलब जो फायर होती थी वो भी फुल ऑफ लाइफ होती थी, और जो नाइट थी वो तारों से भरी हुई होती थी। जब वो, तो अब यहाँ पर वो जो ये लाइन है and nightly under the simple stars, यहाँ पर वो फिर से नाइट का, जैसे फर्स्ट कुछ लाइंस में उसने डे का विवरण दिया, उसके बाद यहाँ पर वो नाइट का देता है कि नाइट में स्टार निकल आते थे और वो जब सोता था तो वहाँ पर उल्लू बोलते थे और रात में वो फार्म बिल्कुल गायब हो जाता था, मीन्स रात हो जाती थी, अंधेरा हो जाता था तो दिखाई नहीं देता था। उसके बाद कहता है कि all the moon long I heard, all the moon long मतलब कि फुल नाइट वो कहना चाह रहा है यहाँ पर, मतलब ब्लेस था किससे कि वो जो अस्तबल की आवाज़ आती थी, नाइट जार्स की आवाज़ आती थी, या नाइट जार्स ये मतलब पक्षी होते हैं और घोड़ों की आवाज़ आती थी। तो एक तरह से जब आप बिल्कुल रॉ नेचर में जाएंगे तो वहाँ पर ये सब जो आवाज़ें हैं आपको बहुत ही अच्छी लगेंगी और ये सब चीज़ें हैं जो ऐसा लगता है कि जैसे अंधेरे में चमक रही हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेंजा में वो फिर से कहता है कि and then to awake and the farm like a wandered white. तो अब क-, यहाँ पर फिर से वो नाइट को बंद कर देता है, मतलब जो नाइट का विवरण है उसको बंद कर देता है और फिर से एक नया दिन स्टार्ट होता है। और नया दिन कैसा होता है जो सुबह सुबह है उसको यहाँ पर वो बयान करता है कि जब वो उठता है तो फार्म है वो एक मतलब वाइट, जो उसने वर्ड यूज किया वाइट सिंबल होता है प्योरिटी एंड रिन्यूअल का, मतलब सब कुछ वो कह रहा है कि नया नया सा लगता था। वो सुबह जो घर होता था जहाँ वो रह रहा था फार्म, वो बिल्कुल नया लगता था, बिल्कुल एकदम प्योर लगता था जब वो उठता था। वहाँ पर ओस पड़ी हुई होती थी और ये चमकता था, ऐसे कैसे चमकता था कि जैसे जो एडम, यहाँ पर वो एडम का रेफर कर रहा है कि एडम एंड मेडन, मतलब कि वो एडम एंड ईव जो होते थे जेनेसिस में, गार्डन ऑफ ईडन था, तो जैसा वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड प्योर था तो वो उससे यहाँ पर कंपेयर कर रहा है, कह रहा है कि उसके जैसा लगता था। उसके बाद फिर वो नेक्स्ट लाइंस में एक कॉस्मोलॉजिकल इमेज क्रिएट करता है कि the sky gathered again and the sun grew round that very day. तो यहाँ पर वो इस स्टेंजा में यही कहना चाह रहा है कि जो जैसे लाइट का अंधेरे में जब एक नया जन्म हुआ था तो वो ऐसा ही लग रहा है, जो फार्म ऐसा ही लग रहा है जैसा कि ये अंधेरे में से कोई नई लाइट का जन्म हुआ है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेंजा है उसमें जो पीछे का स्टेंजा है उन, उन सबको वो थोड़ा रिवाइज टाइप करता है। कहता है जैसा कि वो फर्स्ट एंड सेकंड स्टेंजा में बताता है कि वो वहाँ का प्रिंस हुआ करता था, वहाँ पर उसके नीचे काफ़ी चीज़ें थी, मीन्स वो कई चीज़ों का राजा था। तो यहाँ पर फिर से कह रहा है कि वो ये जो फोक्स होते हैं और जो तीतर होते हैं इनके बीच उसे सम्मान मिलता था, मतलब कि ये भी एक तरह से वो वहाँ का प्रिंस था। कहता है कि by the gay house, gay मतलब यहाँ पर वो गे नहीं है जो कि समलैंगिक वर्ड के लिए यूज किया जाता है, उस ये गे वर्ड यूज किया उन्होंने चीयरफुलनेस के लिए, मतलब जो हाउस था वो बिल्कुल चीयरफुल लगता था। वहाँ नए नए बादल बनते थे और उनको देखकर दिल बहुत ज़्यादा खुश हो जाता था और काफ़ी देर तक खुश ही रहता था दिल। तो नेक्स्ट लाइन में वो कहता है in the sun born hour and hour, hour and hour मतलब सन बोर्न मतलब कि वो हर दिन की अब यहाँ पर व्याख्या कर रहा है कि जो एक दिन खत्म हुआ फिर दूसरा दिन, तो डेली ऐसा ही माहौल रहता था, ऐसे ही सन चमकता था, ऐसे ही हैप्पीनेस वहाँ पर रहती थी और वो बिल्कुल केयर फ्री अपनी लाइफ को बिताता था। उसके बाद कहता है कि my wishes raced through the house high है। यहाँ पर फिर से वो एलिट्रेशन का यूज करता है, तीन बार उसने एच का यूज किया है वर्ड्स में। वो कहता था कि मेरी इच्छा इतनी बड़ी होती थी जितने कि वो जो घास के बड़े बड़े जो बंडल होते थे घर के जितने ऊंचे उनके जितनी मेरी विशेष होती थी। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेंजा है उसमें फिर से जो व्हाइट वर्ड का यूज करता है कि nothing I cared in the lamb white days. तो वो पूरा जो पोएम अभी तक मैंने समरी बताई उस चीज का अब यहाँ पर फिर से वो एक तरह से रिवाइज करेगा कि जैसे कि फोर्थ स्टेंजा में उसने यूज किया था व्हाइट वर्ड, तो व्हाइट वही मतलब कि प्योरिटी का सिंबल है। तो वो कहता है कि वो किसी भी चीज की चिंता नहीं करता था, उसके जो दिन थे वो बहुत ही प्योर होते थे, बिल्कुल हर दिन एक नए दिन की तरह होता था। तो इस स्टेंजा में भी वो यही अपनी जो पुराने दिन हैं उनका थोड़ा सा लेमेंट कर रहा है, दुखी हो रहा है कि अब वो दिन कभी नहीं आ सकते, जैसा कि उसने टाइम को पर्सोनिफाई किया था कि अब वो टाइम उसका चला गया है। तो अब वो जो बिल्कुल लास्ट लाइन है उसमें जो उसकी सबसे बड़ी लेमेंटिंग दिखाई देती है वो कहता है कि though I sank in my chains like the sea. तो वो ये कहना चाह रहा है कि अब उसका टाइम जा चुका है, अब वो मतलब टाइम का एक प्रिजनर बन चुका है और उसकी उस तरह से बाउंड्रीज हैं जिस तरह से समुंदर की होती है, मतलब समुंदर अपनी बाउंड्री से आगे नहीं बढ़ सकता। तो वो यही बता रहा है और वो लेमेंट कर रहा है। तो दोस्तों आपको ये इस पोएम की समरी अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसके थीम जो मैंने आपको बताए थे कि वो जो एक तो पुराने दिनों को याद करता है और फिर उसके बाद वो लेमेंट करता है कि टाइम अब जा चुका है, ये सब उसके हाथों से जा चुका है, अब वो दिन कभी वापस नहीं आ सकते। आशा ये आपको समझ में आ गई होगी और आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, अच्छी ना लगे हो तो डिसलाइक कर देना। ओके दोस्तों, बाय।